Hi friends, welcome to Ruby's Crafty Kitchen. Friends, आंवलों का सीजन चल रहा है तो मैंने तो बहुत सारी चीज़ें बना ली, लेकिन एक चीज़ अभी नहीं बनाई थी जिसकी रेसिपी आज आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ही इजी है लेकिन बाकी बहुत टेस्टी है। आज हम बनाएंगे आंवले का लड्डू। हाँ फ्रेंड्स, आंवले का लड्डू, और खा के आप पहचान भी नहीं पाएंगे ना कि ये आंवले के बने हुए हैं। तो कैसे बनाना है चलिए देखते हैं।
तो ये है फर्स्ट क्लास आंवले के लड्डू। अब आप ही बताइए, देख के लग रहे हैं क्या ये आंवले के बने हुए हैं? लेकिन ये आंवले के ही बने हुए हैं, हेल्दी वाले लड्डू। और ये लड्डू ऐसे बने हैं ये बच्चे भी आराम से खा लेंगे। हाँ फ्रेंड, मैंने इसी तरीके से बनाया है कि बच्चों को भी आराम से खिला सकें। तो बहुत बातें हो गई, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मैंने आंवले लिए हैं, तो ये साफ साफ हैं, एकदम धो के साफ कर दिए, इसमें दाग धब्बे नहीं है। ये थोड़े से दाग धब्बे वाले हैं, लेकिन मैं दोनों का इस्तेमाल करूंगी। इसे हमें कद्दूकस करना है। तो ये देखिए, मैंने दोनों को काट के ख़राब वाले को अलग कर दिया और फर्स्ट क्लास इनको मैंने कद्दूकस कर लिया। पूरे का तो नहीं बनाऊंगी, इसलिए आधों को मैं ना निकाल के और धूप में सुखा दूंगी और इसका मैं दूसरी चीज़ों में इस्तेमाल करूंगी। और आधे जिसे हमें लड्डू बनाना है इससे मैंने पानी डाल दिया। हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि इसका थोड़ा सा फ्लेवर स्ट्रॉन्ग होता है, बच्चे नहीं खा पाते हैं, तो एक बार पानी डाल के और उसके बाद हम थोड़ा सा इसे ऊपर से निकाल लेंगे छान के, ताकि हल्का सा इसका कसैलापन कम हो जाए, क्योंकि बहुत स्ट्रांग होता है, बच्चों को खिलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो एक बार पानी डाल के, अगर एकदम और ज़्यादा आप कड़वापन कम करना चाहते हैं तो दो बार पानी से धुल लेंगे। अब मैंने कढ़ाई में इसे डाल दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ा है, इसमें बाकी बहुत रस है। अब जितना मैंने आंवला लिया है लगभग उतना ही मैं गुड़ से बनाऊंगी, हेल्दी, पूरी तरीके से हेल्दी, उतना ही गुड़ डाल के और इसे गैस पे फ्लेम पे चढ़ा देंगे। और इसके अंदर अभी हमें कुछ नहीं डालना है। ये देखिए, इसमें भी पानी बहुत है, इसका जूस बहुत है, तो इसी पानी के साथ हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट होगा और ऊपर से हमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद धीमी फ्लेम पे हम इसे, जैसे मैंने गुड़ को ही बारीक बारीक तोड़ लिया है कि इसको मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम ना लगे, और मिला के और इसके ऊपर नीचे करके और धीमी आंच पे छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर बाद इसी पानी में गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लगेगा। ये देखिए, गुड़ भी मेल्ट हो रहा है, इसका ही पानी है और कितना पानी पानी सा हो गया। थोड़ी देर में काफ़ी लिक्विड ही हो जाएगा, जब गुड़ पूरा पिघल जाएगा तो बहुत लिक्विड लिक्विड सा ये हो जाएगा। इसी जूस के साथ हमारा आंवला इसमें धीमी आंच पकेगा, लेकिन ऐसा नहीं घंटों ये रेसिपी में नहीं टाइम लगता है, बहुत जल्दी भी बन जाती है रेसिपी। बस थोड़ी देर में मीडियम फ्लेम पे इसको रख देंगे। ये देखिए, पूरा गुड़ पिघल गया है और हमारा आंवला इसी जूस में पकने लगा है। बस थोड़ी देर पकते पकते जूस भी गाढ़ा होने लगेगा और इसी में हमारा आंवला अच्छे से पक जाएगा। तो हमें बहुत देर इसके साथ खड़े नहीं होना, धीमी आंच करके लगा के आप छोड़ दीजिए। जब जूस गाढ़ा होने लगेगा तब हमें पाँच मिनट सिर्फ हमें इसे इस पर काम करना है।
तो ये देखिए आराम से ये जूस भी धीरे धीरे कितना कम होने लगा है। अब इस स्टेज पे मैं क्या करूँगी, फ्लेम को तेज कर दूँगी और खड़े होके हम आराम से इसको तेज आंच पे ऐसे पकाने लगेंगे। बस यहाँ पे और यहाँ पे दो से तीन मिनट लगेगा और सारा जूस सूख जाएगा और ये अच्छे से गल के पक गया है। ये देखिए, लेकिन हमें कितना पकाना है कि पानी पूरी तरीके से सूख जाए, क्योंकि हमें लड्डू बनाना है। ये देखिए आपकी कढ़ाई एकदम क्लीन हो गई है। अब मैं इसे पूरी तरीके से तैयार हो गया। देखिए आप दबा के देखिए, इसमें से बिल्कुल जूस नहीं है, इसका मतलब ये पूरी तरीके से रेडी हो गया है। अब इसे हम फ्लेम से उतार देंगे और ज़्यादा नहीं भूनेंगे, क्योंकि ज़्यादा भूनेंगे तो लड्डू हमारा टाइट हो जाएगा। इसलिए जब पानी सूख जाए, बिल्कुल पानी ना रहे, तो उसमें हमें इसे तैयार समझना चाहिए। अब यहाँ पे मैं इसमें डाल देती हूँ इलायची का पाउडर दो चम्मच, और ये है बहुत सारा कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स, काजू है, बादाम है, थोड़े से नारियल भी है, और जो आप पसंद करती हैं वो ड्राई फ्रूट्स आप डाल दीजिए। पूरी तरीके से हल्दू हेल्दी ये लड्डू हमारा बनके तैयार होता है, ताकि एक चीज़ लड्डू खाएं तो हमें लगे। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने एक चम्मच घी डाला है। ये अगर ना डालना चाहे तो पूरी तरह ऑप्शनल है, लेकिन घी डालने से ना ये बिल्कुल स्टिकी नहीं, थोड़ा सा अच्छा और हेल्दी भी हो जाता है। स्टिकी ठंडे होने के बाद भी ना ये बिल्कुल टाइट नहीं रहता, सॉफ्ट ही रहता है। इसीलिए मैंने आधा छोटा चम्मच घी डाला, टोटली ऑप्शनल है। ये गर्म था तभी मैंने डाल दिया है। अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब मनपसंद साइज का हम इसे लड्डू बना के रेडी करेंगे। तो मैं चली गई गार्डन में बैठ के और पक्षियों की चहचहाट के बीच मैंने धीरे धीरे इंजॉय करते हुए इन लड्डुओं को बना के रेडी किया। ये देखिए, और ढेर सारे लड्डू बना के रेडी किए। अब बताइए फ्रेंड्स कैसी लगी। अगर चैनल में पहली बार आए हैं ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स। मैं इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आती हूँ और आपका लाइक कमेंट मुझे इम्प्रेस करता है।